Hello friends and welcome to my YouTube channel. Here we discuss lots of knowledge. इस वीडियो में the seven wonder of world के सीरीज का फर्स्ट पार्ट होगा। जैसा कि आज का फर्स्ट पार्ट और टॉपिक TAJ Mahal के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि सेवन वंडर ऑफ वर्ल्ड का एक खूबसूरत पार्ट है। सबसे पहले हम जानेंगे द डिटेल ऑफ TAJ Mahal और फिर जानेंगे क्यों, कब और कैसे TAJ Mahal का निर्माण हुआ और फिर TAJ Mahal को क्यों the seven wonder of world में शामिल किया गया। So friends let's begin. Shahjahan ने TAJ Mahal को अपनी पत्नी मुमताज महल के लिए बनवाया था। TAJ Mahal को प्रेम की निशानी भी मानी जाती है। TAJ Mahal का निर्माण हमारा प्यारा भारत में उत्तर प्रदेश के आगरा में हुआ था। TAJ Mahal का निर्माण सत्रह हेक्टेयर्स में हुआ है। इसकी हाइट तिहत्तर मीटर यानी 240 फीट है। TAJ Mahal का निर्माण 1632 से सोलह तक हुआ था। TAJ Mahal के आर्किटेक्ट का नाम उस्ताद अहमद लाहौरी है। TAJ Mahal के architecture style Mughal architecture style से बनवाया गया था। TAJ Mahal को यमुना नदी के निकट बनवाया गया है। अब से भारतीयों को मुख्य मकबरे जो कि TAJ Mahal के अंदर है उसे देखने के लिए ढाई सौ रुपये पे करना होगा। भारत के बाहर से आने वाले विजिटर लेकिन सार्क और बिम्स्टेक देशों के नागरिकों को छोड़कर टिकट का प्राइस तेरह सौ रुपये देना होगा। सार्क देशों से आने वाले पर्यटकों से सात सौ चालीस रुपये लिए जाएंगे। पहले उनके लिए टिकट की कीमत पाँच सौ चालीस रुपये निर्धारित की गई थी। जो भारतीय विजिटर पचास रुपये के टिकट खरीदते हैं उनको मुख्य मकबरे में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी, लेकिन उन्हें TAJ Mahal के चारों ओर और पीछे की ओर और यमुना नदी के सामने देखने की अनुमति है। TAJ Mahal में प्रवेश टिकट केवल तीन घंटे के लिए वैलिड है। यदि कोई विजिटर समय से अधिक घूमते हैं तो उन्हें दूसरे टिकट के लिए भुगतान करना होगा। यदि आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं तो आपके लिए कुछ अतिरिक्त छूट मिलेगी और पंद्रह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए कोई एंट्री टिकट नहीं लगती है। अगर आप ऑनलाइन टिकट बुक करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। TAJ Mahal हर रोज़ सुबह छः बजे से शाम साढ़े छः बजे तक खुला हुआ रहता है, एक्सेप्ट फॉर फ्राइडे, सिर्फ शुक्रवार को छोड़कर, क्योंकि फ्राइडे को जुम्मा रहता है, जिसके कारण दोपहर बारह बजे से दो बजे तक नमाज का समय होता है। लेकिन जिस शुक्रवार को फुल मून यानी पूरा चांद दिखता है, उस रात को साढ़े आठ से बारह बजे तक TAJ Mahal को दर्शन के लिए खोला जाता है। चलिए अब बात करते हैं क्यों, कब और कैसे। शाहजहां की पत्नी मुमताज महल ने सोलह सौ इकतीस में जब चौदहवें बच्चे को जन्म देते समय उनकी मृत्यु सत्रह जून सोलह सौ इकतीस में हो गई थी, तब शाहजहां ने उनकी कब्र में ही TAJ Mahal का निर्माण करवाए थे। देखिए, ये दो कब्र मुमताज महल और शाहजहां का है। शाहजहां अपनी पत्नी मुमताज महल के मृत्यु के बाद बहुत दुखी हुए थे, जिससे कि उन्होंने सोलह सौ बत्तीस में TAJ Mahal का निर्माण शुरू करवाया था। इससे बनने में लगभग दस साल लगे थे, लेकिन पूरी तरह फिनिश करते करते लगभग इक्कीस वर्ष लग गए थे। TAJ Mahal का निर्माण पूरे भारत और एशिया से सामग्री का उपयोग करके किया गया था। ऐसा माना जाता है कि एक हज़ार से अधिक हाथियों का उपयोग भवन निर्माण सामग्री के परिवहन के लिए किया जाता था।
इसमें बाईस हजार मजदूर और चित्रकारों काम करते थे। मकराना से प्रभासी सफ़ेद संगमरमर लाया गया था, जो कि राजस्थान में स्थित है। पंजाब से जस्पर मंगवाया जाता था। चीन से जड़े और क्रिस्टल और अन्य 28 प्रकार के कीमती पत्थर लाए गए थे। TAJ MAHAL की निर्माण लागत उस समय लगभग 32 मिलियन और आज के समय 70 बिलियन रुपीस है। ये देखिए इंटीरियर डिज़ाइन कितना खूबसूरत है। इसे पूरी तरह से हाथों से बनाया गया है। इससे अनोखी चित्रकला से खूबसूरत इंटीरियर डिज़ाइन किया गया है। TAJ MAHAL के गार्डन, गेट और मस्जिद को बनने में 10 से 12 वर्ष लगे थे। TAJ MAHal को क्यों सेवन वंडर ऑफ वर्ल्ड में शामिल किया गया है, आज हम बताएंगे। TAJ MAHal को बाहर से देखने पर चारों तरफ से एक जैसा लगता है और TAJ MAHal के अंदर में जो चित्रकारी और हीरो जड़े और इसे अनोखा रूप देता है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट ने TAJ MAHal को 1983 में शामिल किया था। मुस्लिम काल की अनोखी और खूबसूरत कला को पूरे विश्व में प्रशंसा की गई थी। TAJ MAHal को एक वर्ष में 7 से 8 मिलियन लोगों को आकर्षित किया और 2007 में इसे दुनिया के नए सातवें अजूबों में शामिल किया गया, यानी सेवन वंडर ऑफ वर्ल्ड में शामिल किया गया। At last but not least अपने भारत सरकार को धन्यवाद करता हूं, क्योंकि भारत सरकार ने इसे अब तक वैसा का ही वैसा खूबसूरत रखा है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।